हेलो गाइस, गुलजार भाई का गाना देख रहा था अभी मैं, पंडित जी आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए। तो पंडित जी गाना देख रहा था मैं और तभी मुझे ये रियलाइज हुआ कि गुलजार भाई अपने गाना तो बहुत तगड़ा बनाते हैं, लेकिन एक दिक्कत आती है। दिक्कत क्या है कि मुझे पर्सनली वो लगता है कि हल्का सा ऑटो ट्यून करते हैं गुलजार भाई। तो आ, मैं बस ये एक चीज कहना चाहता हूं मैं शुरू से ही कि गुलजार भाई के गाने अच्छे हैं, आवाज अच्छी है, म्यूजिक अच्छा है, बस ऑटो ट्यून ऑटो ट्यून अगर वो थोड़ा सा कम करें तो भाई मजा आएगा और ज्यादा गाना अच्छा बेहतरीन लगेगा। बाकी मैं मतलब सिंगर नहीं हूँ, ना ही मैं म्यूजिक कंपोजर हूँ, मैं ज्यादा कुछ कह नहीं सकता, बट फिर भी जितना मुझे नॉलेज है उस हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ। तो आप लोग भी थोड़ा सा ये एंजॉय करिए गुलजार भाई का गाना पंडित जी। पंडित जी गाने को लेकर के कई सारी अफवाहें चल रही है, जैसे कि मैंने अभी एक वीडियो तो नहीं देखा था, वीडियो का थंबनेल देखा था, उस पर लिखा हुआ था कि भाई क्या लिखा हुआ था कि गुलजार भाई जातिवाद फैला रहे हैं और कॉपी गाना है ये। तो आप लोगों का इसमें क्या विचार है, क्या गुलजार भाई ने ये गाना किसी का कॉपी किया है क्या? तो वो भी जरूर कमेंट करके बताइएगा। जनता का इसमें क्या आ, सोच है वो भी कमेंट करके बताइएगा। और गुलजार भाई का जो Randa party गाना है उस पे थर्टी करोड़ व्यूज हो चुके हैं, यानी कि तीन सौ मिलियन व्यूज। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना चुका हूं। और दोस्तों एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि संदीप सिंह राणा के Instagram पेज को फॉलो कर दो यार भाई लोग, यार आप लोगों की डिमांड है पूरी कर देता हूं मैं। अच्छा रिएक्शन नहीं बना पा रहा हूं, लेकिन न्यूज और रिव्यू तो मैं बना ही देता हूं टाइम टू टाइम, ताकि मुझे भी मजा आता है, आपको भी मजा आता रहे। दोस्तों रिक्वेस्ट है संदीप सिंह राणा के Instagram को फॉलो करिए और We react India जो कि इस पेज का Instagram अकाउंट है हमारा, उससे भी फॉलो करिए, उससे भी आप लोग अपनी डिमांड भेज सकते हैं। चलो बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।